आदनिय बंधू माताओ वे मेरी प्यारी बेहनू राधी राधी आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है बंधू आज हम इस वीडियो में आमल की एकाच्छी की व्रत कथा को सुनेंगे जिसी सुननी सुनाने से भगवान शिरी हरी की कृपा से पापो का नाश होता है वे मोक्ष की प्राप्ति होती हैं कथा सुननी की बाद यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं तो कृपे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सब से पहली आप तक पहुँचें वीडियो को शेर वे लाइक पे जरूर करें बंधु फालगुन शुकल पक्ष में आने वाली ये काच्छी आमल की ये काच्छी के नाम से जाने जाती है जो की इस बार वर्ष 2022 में 14 मार्च दिन सोमवार की है यानि की आज पापो का नाश करने वाली स्वरग वे मोक्ष को देने वाली राज सुप परदान करने वाली आमल की एकाच्छी का व्रत मनुष्य को अवश्य धार्न करना चाहिए इस दिन व्रती स्नानादी किरियाओं से निवरिथो स्वच वस्तर धारन कर भगवान शिरी हरी वे माल लक्ष्मी की पूरण श्रधा भाव से पूजा कर व्रत कथा को सुने धूप दीप से आर्तिकर मिष्ठान का भोग लगाए इस दिन विशेश तोर पर किसी ना किसी रोप में भगवान शिरी हरी को आमला अवश्य चड़ाएं हरी किर्टन करते हुए समय व्यतित करें अधिक से अधिक ओम नमो भगवते वासु दिवाए मंत्र का जाप करें विधी विधान से इस व्रत को धारन कर हरी नाम का किर्टन कर व्रत कथा का श्रवन कर मनुश्य स्वरग यवं मोक्ष का अधिकारी होता है आईए अब सुनते हैं एकाच्छी की कथा मान धाता बोले हे वशिष्ट जी कृपा कर आप मुझ से ऐसे व्रत को कहिए जिस से मेरा कल्यान हो मेहरिशी वशिष्ट जी कहने लगे हे राजन सब व्रतों में उत्तम व्रत और अंत में मोक्ष को देने वाले आमल की एकाच्छी की व्रत का मैं वर्णन करता हूं ध्यान पूर्वत सुनों यह एकाच्छी फालगुन शुकल पक्ष में होती है इस व्रत को करने का फल एक हजार गो दान के फल के बराबर होता है इसे करने से सभी पाप नस्ठ हो जाते हैं अब मैं तुम्हें इस व्रत की एक पोरानिक कथा सुनाता हूं ध्यान पूर्वक सुनों व्यदिश नाम की नगरी में चैत्रत नाम का चंद्रवन्शी राजा राज्य करता था उसके राज्य में परतियक वरण के लोग आपस में प्रेम पूर्वक रहते थे नगर में सदै वेद ध्वनी गुंजा करते थे राजा अत्यंत विद्वान एवं धर्मी था उसके राज्य में गरीबी का नामों निशान ना था सभी नगरवासी भगवान विश्नु के भक्त थे और सभी मिलकर राजा सहित एकाशी का वरत रखते थे एक समय फालगुन शुकल पक्ष की आमल की एकाशी के दिन सभी नगरवासियों ने राजा के साथ हर्ष पूर्वक वरत को किया राजा ने प्रजा सहित मंदिर में जाकर कुम्ब स्थापित कर धूप दीप नवैद्दे पंच रतन आदी से शिरी हरी की पूजा की रात्री को सब ने जागरन किया रात की समय वहां मंदिर में एक बहेलिया आया जो अत्यन दुराचारी और पापी था जीव हिंसा करना उसका नित्य का कार्य था वह बहेलिया उस समय भूख प्यास से व्याकुल था प्रन्तु रात्री की समय मंदिर में होते हुए जागरन को देखकर वह वही बैठ गया और उसने पूरी रात वही पर हरी जागरन वह हरी कथा सुनते हुए पिताई प्राते काल होने पर जब सब लोग अपने घर चले गए तो वह भी अपने घर आ गया घर आकर उसने भूजन किया अनजाने में ही उस बहेलिये से एकाशी का व्रत व्याजागरन हो गया और द्वाच्छी को भोजन कर उसने अपने व्रत का पारन किया कुछ समय बाद बहेलिये की मृत्यू हो गई लेकिन एकाशी व्रत के परभाव से उसने अगले जनम में राजा विदूरत के घर जनम लिया उसका नाम वसूरत रखा गया वहे अत्यंत धार्मिक सत्यवादी करमवीर और विश्नु भक्त था वहे प्रजा का समान भाव से पालन करता था दान दिना उसका नित्य का कारे था एक दिन राजा वसूरत शिकार खेलने वन को गया और मारक भटक गया दिशा ग्यान ना होने की कारण और थकावट की कारण राजा एक व्रिक्ष के नीचे रुक गया और थका होने की कारण उसे व्रिक्ष के नीचे लेटते ही निद्रा आ गई कुछ समय बाद वहाँ पहाडी मल्लेचा गई और वह यह कहकर राजा को मारने दोड़े कि इसने हमारे माता, पिता, पुत्र, पोत्रादी अनेक संबंधियों को मारा है अते हमें इसे मार देना चाहिए ऐसा कहकर उन मल्लेचों ने राजा के उपर अस्तर शश्तर चलाने शुरू कर दिये प्रंतु देव कृपा से वे अस्तर शश्तर राजा के शरीर से लगते ही पुष्प बन जाते और अब उनके अस्तर शश्तर वापिस उन पर ही परहार करने लगे उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्य इस्तरी प्रगट हुई वेह इस्तरी अत्यंत सुन्दर होते हुए भी उसकी भोएं चड़ी हुई थी आखों से अगनी बरस रही थी काल के समान वेह इस्तरी उन मलेचों पर तूट पड़ी और शिग्र ही वे सब काल के गाल में पहुँच गई जब राजा सो कर उठा तो उसने अपने नस्देक मलेचों को मरा हुआ देखा राजा सोचने लगा कि इस वन में मेरा कोन हितेशी है जिसने इन से मेरी रक्षा की है राजा ऐसा सोच ही रहा था कि तभी आकाश वानी हुई कि हे राजा इस संसार में भगवान विश्णु के सिवा कौन किसी की सहायता कर सकता है इस आकाश वानी को सुनकर राजा भगवान विश्णु को परनाम करता हुआ अपनी राज्ये में आ गया और सुक पूर्वक राज्ये करने लगा महरिशी वशिष्ट बोले कि हे राजन यह आमल की एकाशी के व्रत का ही परभाब था इसलिए जो मनुश्ये इस आमल की एकाशी का व्रत करते हैं इसकी पवित्र कथा का श्रवन करते हैं वेह परती कारिय में सफल होते हैं पापों से मुक्ति पाते हैं और इस लोग के सुखों को भोगते हुए अंत में विश्णु लोग को जाते हैं बोलो विश्णू भगवान की जय बंधू भगवान श्री हरी की कृपा आप वे आपकी परिवार पर सदैब बनी रहे आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे इन ही शुक कामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यावाद राधी राधी